दोस्तों नमस्कार, मेरा नाम संजय मग्गू है और मौजूद है Desh Rojana के डिजिटल मीडिया मंच पर। हरियाणा में विधानसभा का चुनाव है। 5 अक्टूबर को हरियाणा के विधानसभा चुनाव के लिए हरियाणा की जनता मतदान करेगी। नामांकन का कार्य शुरू हो चुका है जो तीन दिन से चल रहा है लगातार। दुष्यंत चौटाला और हरियाणा के उद्योग मंत्री मूलचंद शर्मा सहित आज देवेंद्र बबली ने भी अपना नामांकन किया। तो कई नेता नामांकन कर चुके हैं, लेकिन सोमवार से यानी कि 9 तारीख से इस नामांकन के कार्य में और गति आ जाएगी। 4 सितंबर को भारतीय जनता पार्टी ने अपनी सड़सठ सदस्यीय candidate list जारी कर दी थी। जो विधानसभा का चुनाव लड़ेंगे सड़सठ चेहरे सामने आ चुके हैं। बाकी के 23 चेहरे कौन होंगे? बाकी के 23 विधानसभाओं में कौन से नुमाइंदों पर भारतीय जनता पार्टी चुनावी समर में उतरेगी, इस पर सबकी नज़र है। हम लगातार आपको बताते हैं एनालाइज करते हुए कि कौन कैंडिडेट हो सकता है। BJP की जो कैंडिडेट सूची आई, हमने उसके बारे में पहले आपको बताया था। कल मैंने आपको कांग्रेस की सूची भी बताई थी और अब मैं आपको बताने चला हूं कि हरियाणा के उन 23 विधानसभाओं में कौन कैंडिडेट हो सकते हैं जहां पर कि भाजपा को अपने प्रत्याशियों की सूची जारी करनी है, नाम तय करने हैं। इन 23 विधानसभाओं में अगर मैं आपसे बात शुरू फरीदाबाद लोकसभा से करूं तो फरीदाबाद लोकसभा की पांच विधानसभाओं पर BJP ने अपने कैंडिडेट दे दिए थे। चार सीटें अभी बाकी हैं जिन पर भाजपा के प्रत्याशी आने हैं। तो जो चार सीटें हैं उनमें एक है एनआईटी 86। एनआईटी छियासी विधानसभा सीट से भारतीय जनता पार्टी से जो दो नाम चल रहे हैं उनमें पहला नाम है नगेंद्र भड़ाना जो पूर्व विधायक हैं और दूसरा नाम है देवेंद्र चौधरी। देवेंद्र चौधरी कृष्णपाल गुर्जर के बेटे हैं और वरिष्ठ उप महापौर थे नगर निगम के। अगली विधानसभा सीट है बड़खल। अगर मैं आपसे बड़खल विधानसभा की बात करूं तो बड़खल विधानसभा में भी जो दो प्रमुख नाम चल रहे हैं उन दो प्रमुख नामों में है, एक नाम तो है देवेंद्र चौधरी, वही कृष्णपाल गुर्जर के बेटे, और दूसरा नाम अगर आप मैं कहूं तो दूसरा नाम यहां पर चंद्र भाटिया का सामने आ रहा है। आपको यह बताते चले कि कृष्णपाल गुर्जर के बेटे देवेंद्र चौधरी को इन दो विधानसभाओं में से किसी एक विधानसभा सीट पर टिकट मिलने की पूरी उम्मीद है। फरीदाबाद की बची हुई दो विधानसभा सीटें और होडल और हथीन। अगर मैं आपको होडल की बताऊं तो होडल में जो दो नाम प्रमुखता से चल रहे हैं उनमें पहला नाम है नवीन रोहिला का और दूसरा नाम अगर इसमें लें तो फिर वो पूर्व विधायक रामरतन के बेटे हरेंद्र सिंह, हरेंद्र रामरतन। अगर मैं आपसे हथीन की बात करूं तो हथीन में सबसे बड़ा पेच ये उलझा हुआ है कि यहां पर कैंडिडेट रावतपाल का हो या डागरपाल का हो। मैंने आपको अपने कई वीडियो में पहले केहर सिंह रावत का नाम बताया था। अगर रावतपाल में बात जाती है तो फिर केहर सिंह रावत ही प्रमुख हैं। हालांकि यहां पर मनोज रावत का नाम भी हवाओं में चला था, और अगर डागर पाल में जाती है तो फिर यहाँ के जो आजकल के विधायक हैं प्रवीण डागर, उन पर भी भारतीय जनता पार्टी भरोसा जता सकती है। यानी कि अगर मैं आपसे दो नाम कहूँ तो पहला नाम रावत पाल कह रहा हूँ, जिसमें केहर सिंह या मनोज कोई भी हो सकता है, और दूसरा नाम प्रवीण डागर। अगली बात करें तो गुरुग्राम लोकसभा की सीटें। गुरुग्राम लोकसभा की भी चार सीटें हैं जहाँ पर भारतीय जनता पार्टी को अपने कैंडिडेट अभी देने हैं। इनमें तीन सीटें तो हैं नूह मेवात ज़िले की और एक सीट है रेवाड़ी ज़िले की और एक सीट है गुरुग्राम ज़िले की, यानी कि यहाँ पर पाँच सीटें बाकी हैं। रेवाड़ी ज़िले की बावल और गुरुग्राम ज़िले की पटौदी। तो नूह ज़िले की जो तीन विधानसभा सीटें हैं, उनमें नूह विधानसभा सीट के लिए जो भाजपा की तरफ़ से जो नाम चल रहे हैं, उनमें एक प्रमुख नाम तो जाकिर हुसैन का है, पूर्व विधायक हैं जाकिर हुसैन, आजकल चेयरमैन हैं वकफ के। और जो दूसरा नाम है वो है सुरेंद्र सिंह उर्फ़ Pintu. Surendra Singh Haryana staff selection commission के मेंबर थे मनोहर पार्ट वन की सरकार में। अगर मैं आपसे फिरोजपुर झिरका की बताऊँ तो फिरोजपुर झिरका में जो दो नाम प्रमुख हैं, वो हैं एक तो नसीम अहमद, जो पूर्व विधायक थे इंडियन नेशनल लोकदल के, इनेलो छोड़ करके आए थे भाजपा में 2019 में कैंडिडेट हुए थे, हार गए थे चुनाव। और दूसरा नाम है आज़ाद मोहम्मद का। आज़ाद मोहम्मद भी हरियाणा के पूर्व विधायक रहे हैं, विधानसभा के उपाध्यक्ष रहे हैं। तो फिरोजपुर झिरका के लिए जो दो प्रमुख नाम वो है नसीम अहमद और दूसरा नाम है आज़ाद मोहम्मद। अगर मैं आपको पुन्हाना विधानसभा की बात करूँ तो पुन्हाना विधानसभा में चौंकाने वाला नाम सामने आ सकता है। पुन्हाना विधानसभा के लिए BJP की टिकट के लिए डॉक्टर शराफत अली का नाम चल रहा है। डॉक्टर शराफत अली वैसे तो हरियाणा से बाहर रहकर कारोबार करते हैं, वैसे पुन्हाना की धुनैला गाँव के रहने वाले हैं। और राजनीतिक सूत्र बता रहे हैं, ये अलवी समाज से हैं और इनको स्पेशल बुलाया गया है। और दूसरा नाम अगर मैं आपको कहूँ तो यादराम गर्ग, यहाँ पे भट्टे का कारोबार करते हैं और भाजपा के पुराने कार्यकर्ता हैं। तो पुन्हाना विधानसभा के लिए जो दो प्रमुख नाम हैं वो हैं डॉक्टर शराफत अली और दूसरा नाम यादराम गर्ग। अगर मैं आपको पटौदी विधानसभा का बताऊँ तो पटौदी विधानसभा के लिए सत्यप्रकाश जरावता, जो एससी सेल के अध्यक्ष थे, पूरे हरियाणा के अध्यक्ष हैं आजकल भी, सत्यप्रकाश जरावता मनोहर लाल की पसंद थे, लेकिन राव इंद्रजीत सिंह यहाँ पर अड़े हुए हैं और ये टिकट यहाँ पर चेंज हो सकती है। सत्यप्रकाश जरावता का टिकट कट सकता है और यहाँ पर जो पूर्व विधायक थी 2014 से 19 के दौरान वाली विमला चौधरी, विमला चौधरी की लॉटरी लग सकती है। तो पटौदी के लिए जो दो प्रमुख नाम है, नंबर एक पर विमला चौधरी और नंबर दो पर सत्यप्रकाश जरावता। और अगर अगली विधानसभा की बात करूँ तो वो है बावल।
बावल विधानसभा सीट के लिए भी नाम तो कई चल रहे हैं, लेकिन जो दो प्रमुख नाम हैं वो दोनों डॉक्टर हैं, एक डॉक्टर संजय मेहरा और दूसरे डॉक्टर बनवारी लाल। आप इनमें नंबर कोई ले लें, संजय मेहरा को ऊपर कर लें या बनवारी लाल को, और या फिर बनवारी लाल को ऊपर कर लें और संजय मेहरा को नंबर दो पर ले लें। डॉक्टर बनवारी लाल वहां पर दो बार विधायक रहे हैं और आजकल प्रदेश सरकार के अंदर कैबिनेट वजीर हैं। अगली विधानसभा की बात करूं तो फिर गुरुग्राम के बाद भिवानी महेंद्रगढ़ विधानसभा लोकसभा की भी सीटें बाकी हैं, नारनौल और महेंद्रगढ़। अगर नारनौल विधानसभा की बात करें तो यहां पर हालांकि टिकट तो होल्ड कर दिया गया था, लेकिन यहां जो प्रमुख नाम चल रहा है, मैं आपको एक बात और जरूर जोड़ दूं कि नारनौल में चुनावी सभाओं में आती थी आरती राव, और आरती राव ने एक दो बार इशारे इशारे में कहा था जो सीनियर सिटीजन हो गए हैं, यानी कि जिनकी उम्र ज़्यादा हो गई है, वो आराम करें। खैर, नारनौल के लिए जो अब भी नाम प्रमुखता से है वो है ओम प्रकाश एडीओ, जो आजकल वहां के विधायक भी हैं। और अगर कहीं ओम प्रकाश एडीओ साहब का टिकट कटता है तो फिर यहां पर राव इंद्रजीत सिंह की पसंद का कोई व्यक्ति चुनाव मैदान में हो सकता है। अगली विधानसभा की बात करें तो अगली विधानसभा है महेंद्रगढ़। महेंद्रगढ़ से रामविलास शर्मा भारतीय जनता पार्टी के दिग्गज नेता हैं। कल उन्होंने एक पंचायत की थी और उस पंचायत के अंदर उन्होंने प्यार और घुड़की दोनों अपने रुख दिखाए थे। रामविलास शर्मा की पैरवी राव इंद्रजीत सिंह भी कर रहे हैं। रामविलास शर्मा वो नेता है जो कि जनसंघ से और भारतीय जनता पार्टी बनने तक के सफर में, यानी कि शुरू से लेकर अब तक के सफर में, रामविलास शर्मा ही प्रदेश अध्यक्ष थे 2014 में जब हरियाणा में पहली बार भाजपा की अपने बूते सरकार बनी। तो एक प्रमुख नाम तो रामविलास शर्मा, और दूसरा नाम अगर कहीं रामविलास शर्मा को निपटाने की सोच रखी है भाजपा संगठन ने तो फिर नाम हो सकता है कंवर सिंह। लेकिन यहां मैं यही समझूंगा और आप भी इस बात को समझ करके चलें कि यहां पर राव इंद्रजीत सिंह की पसंद को पूरी तवज्जो दी जाएगी और राव इंद्रजीत सिंह का प्रयास रहेगा रामविलास शर्मा के लिए ही। तो महेंद्रगढ़ सीट पर रामविलास शर्मा का दावा आज भी पुख्ता है। दूसरा नाम मैंने आपको बताया कंवर सिंह। अगर अगली विधानसभा की बात करें तो फिर वो है अंबाला लोकसभा में नारायणगढ़। नारायणगढ़ से 2014 और 19 की जो दौर था, पहला मनोहर पार्ट वन की सरकार, उस सरकार के अंदर नारायणगढ़ के विधायक नायब सिंह सैनी थे, जो आजकल मुख्यमंत्री हैं। नायब सिंह सैनी के लिए यहाँ पर अब भी पसंद थी, लेकिन क्योंकि 2019 के चुनाव में यहाँ से कांग्रेस की शैली चौधरी चुनाव जीत गई थी, इसलिए भाजपा यहाँ कोई रिस्क नहीं लेना चाह रही थी, तो नायब सिंह सैनी को लाडवा भेजा जा चुका है। अब नारायणगढ़ से कौन, तो नारायणगढ़ से जो नाम प्रमुखता से चल रहा है वो है संदीप सैनी। संदीप सैनी के नाम पर मोहर लग सकती है। अगर अगली विधानसभा की बात करें तो अगली विधानसभा है पूंडरी। पूंडरी से रणधीर गोलन विधायक बने थे 2019 में, भारतीय जनता पार्टी में हुए करते थे, लेकिन भाजपा ने उनको टिकट नहीं दिया तो वो निर्दलीय कैंडिडेट के तौर पर उतरे थे और चुनाव जीत गए थे।
इस समय वो कांग्रेस के साथ जा चुके हैं। तो पूंडरी विधानसभा से भारतीय जनता पार्टी अपने पुराने नेता वेदपाल और या फिर करणदेव कंबोज, इन दोनों में से किसी को ले सकती है। करणदेव कंबोज का नाम मैंने आपको इसलिए बताया कि करणदेव कंबोज इंद्री से टिकट कटने से नाराज हैं, बहुत खफा हैं और पिछड़े वर्ग का चेहरा है, बड़ा चेहरा। इसलिए करणदेव कंबोज को खुश करने के लिए, मनाने के लिए उनको पूंडरी भेजा जा सकता है। तो पूंडरी के लिए जो दो नाम प्रमुख मैंने बताए, वेदराम और करणदेव कंबोज। अगली विधानसभा की बात करें तो करनाल लोकसभा की असंध लोक विधानसभा सीट। असंध विधानसभा से जिलेराम शर्मा को भाजपा अपना कैंडिडेट बना सकती है। हालांकि यहाँ पे बख्शीश सिंह विर्क विधायक थे 2014 से 19 में। 2019 के चुनाव में यहाँ से शमशेर सिंह गोगी चुनाव जीत गए, वो कांग्रेस के कैंडिडेट थे। जिलेराम शर्मा 2009 में विधायक बने थे हरियाणा जनहित कांग्रेस के टिकट पर। हुड्डा जी की सरकार में साथ रहे थे, बाद में विधायक बने नहीं। अब करनाल के लोकसभा चुनाव से ठीक पहले जिलेराम शर्मा भाजपा में शामिल हुए थे और मनोहर लाल की पहली पसंद है वो। अगर अगली विधानसभा की बात करूं तो अगली विधानसभा भी गन्नौर विधानसभा, सोनीपत की गन्नौर। गन्नौर विधानसभा से निर्मला चौधरी विधायक थे, आजकल भी हैं भारतीय जनता पार्टी की, लेकिन उन पर आरोप लगा था कि निर्मला चौधरी ने जो लोकसभा कैंडिडेट थे मोहनलाल बड़ौली, उनका विरोध किया था। तो निर्मला चौधरी का नाम लगभग यहाँ से कटना तय है और उनके स्थान पर टिकट मिल सकता है कृष्णा गहलावत को। कृष्णा गहलावत कद्दावर नेता है, पूर्व मंत्री हैं। 2014 में कृष्णा गहलावत भाजपा की प्रत्याशी भी थी और उन्होंने बड़ी संख्या में वोट भी लिए थे। अगर अगली बात करूं तो राई विधानसभा, राई विधानसभा के विधायक थे मोहनलाल बड़ौली। सांसद का चुनाव लड़ने के लिए उन्होंने विधायक पद से इस्तीफा दिया था। आजकल भाजपा के प्रदेश अध्यक्ष हैं, चुनाव लड़ने से मना कर चुके हैं। राई विधानसभा से भारतीय जनता पार्टी जो पूर्व सांसद हैं सोनीपत के रमेश कौशिक, उनके बेटे रविश कौशिक को टिकट दे सकती है। रविश कौशिक जो है वो सेवानिवृत्त जुडिशल मजिस्ट्रेट थे, सेवानिवृत्त भी नहीं कह सकते, उन्होंने नौकरी से त्यागपत्र दिया था और नौकरी से त्यागपत्र दे करके राजनीति में भी उन्होंने अपने पैर आजमाने, कदम आजमाने शुरू किए। अगर अगली विधानसभा की बात करूं तो बड़ौदा, सोनीपत लोकसभा की सीट है बड़ौदा। बड़ौदा से योगेश्वर दत्त चुनाव लड़े थे भारतीय जनता पार्टी के उपचुनाव में भी और 2019 के चुनाव में भी, दोनों चुनाव में हार गए थे। कपूर सिंह नरवाल यहाँ के बड़े नेता हैं, पहले लोकदल में हुआ करते थे, बाद में वो कांग्रेस में चले गए थे। अब क्योंकि वहाँ पर टिकट वापस जो मिल गया है, जो पुराने वहाँ के विधायक हैं भालू को, तो उनके स्थान पर कपूर सिंह नरवाल आज भाजपा के जो प्रदेश प्रभारी हैं सतीश पूनिया से भी मिले थे। कपूर सिंह नरवाल को भारतीय जनता पार्टी अपना कैंडिडेट बना सकती है बड़ौदा से। अगर अगली विधानसभा की बात करूं तो जुलाना, सोनीपत विधानसभा की जुलाना सीट है। यहां पर अभी हाल ही में जो शामिल हुई विनेश फोगाट कांग्रेस में, तो कांग्रेस ने विनेश फोगाट को टिकट दिया है। और वैसे तो यहां पर नाम सुरेंद्र लाठर का चल रहा है, सेवानिवृत्त आईएएस हैं, कमिश्नर थे, लेकिन चौंकाने वाला नाम हो सकता है यहां पर योगेश्वर दत्त पहलवान का, यानी कि एक खिलाड़ी के सामने एक खिलाड़ी को उतारा जाए। अगर ऐसा होता है तो फिर जुलाना का रण बड़ा भीषण होगा। तो जुलाना के लिए जो मैंने दो नाम आपको प्रमुख बताए, सुरेंद्र लाठर और या फिर योगेश्वर दत्त। अगली विधानसभा की बात करें तो नरवाना, नरवाना के विधायक हैं रामनिवास सुरजाखेड़ा, जेजेपी के विधायक थे। जेजेपी से उन्होंने छोड़ी और समर्थन किया लोकसभा चुनाव में भी और फिर विधानसभा चुनाव के लिए भी भाजपा उन्होंने ज्वाइन करनी थी, लेकिन भाजपा ज्वाइन करने से पहले ही रामनिवास सुरजाखेड़ा पर एक दाग लग गया था, एफआईआर हो गई थी दुष्कर्म की। कल ही वो दुष्कर्म की एफआईआर से बरी हुए और रामनिवास सुरजाखेड़ा को भाजपा की टिकट का रास्ता अब लगभग साफ हो चुका है। तो नरवाना जो सुरक्षित विधानसभा सीट है वहां से रामनिवास सुरजाखेड़ा कैंडिडेट हो सकते हैं। अगर अगली बात करूं तो फिर सिरसा की सीट, सिरसा लोकसभा, सिरसा लोकसभा की जो सीटें हैं वो है नरवाना, तो मैंने बता ही दिया आपको। इसके बाद आती है डबवाली। डबवाली से आदित्य देवीलाल पिछला चुनाव लड़े थे, लेकिन आदित्य देवीलाल का नाम क्योंकि पहली सूची में नहीं आया, इसलिए आदित्य देवीलाल ने चेयरमैन पद से भी इस्तीफा दे दिया और बता रहे हैं पार्टी भी छोड़ दी, वो ओम प्रकाश चौटाला से भी मिल चुके हैं। तो डबवाली से हो सकता है आदित्य देवीलाल इंडियन नेशनल लोकदल की तरफ से आए, तो ऐसे में बीजेपी से कौन? डबवाली और सिरसा ये दोनों विधानसभा का आपको बता दूं मैं कि ये दोनों विधानसभा की सीटें गठबंधन के तहत हलोपा जो गोपाल कांडा की पार्टी है उसको जा सकती हैं। लेकिन यहाँ एक बात और भी जरूर आएगी कि भारतीय जनता पार्टी का जो गोपाल कांडा की पार्टी है हलोपा, उन पर यह प्रेशर भी बना हुआ है कि वो अपनी पार्टी को भाजपा में मर्ज कर लें। दरअसल जो गोपाल कांडा का 2009 के चुनाव में जो था, यानी कि वो जब इंडिपेंडेंट तब बने थे तब उन्होंने हुड्डा जी को समर्थन दिया था, हुड्डा की सरकार बनी थी। अब सरकार मनोहर लाल की बन रही थी तो उन्होंने मनोहर लाल को समर्थन दिया था। ऐसे में क्योंकि एक पुरानी कहावत है कि दूध का जला हुआ छाछ को भी फूंक मारकर पीता है, भारतीय जनता पार्टी कोई रिस्क नहीं लेना चाहेगी, इसलिए संभवतः ये दबाव बनाया जा रहा हो गोपाल कांडा पर कि वो अपनी पार्टी को मर्ज कर लें। लेकिन फिर भी आपको बता दें, डबवाली के लिए अगर सब कुछ ठीक रहता है तो फिर गोपाल कांडा के जो भाई हैं गोविंद कांडा, उनको कैंडिडेट बना सकता है। और अगर मैं सिरसा विधानसभा की बात करूं तो फिर सिरसा से गोपाल कांडा कैंडिडेट हो सकते हैं।
अगली विधानसभा की बात करें तो फिर एलनाबाद, सिरसा की एलनाबाद। हालांकि होना तो ये चाहिए था कि पहली सूची में नाम आ जाता, लेकिन कुछ रहा होगा। एलनाबाद के लिए मीनू बेनीवाल का नाम लगभग कंफर्म है। मीनू बेनीवाल को, कैप्टन मीनू बेनीवाल को चुनाव लड़ा सकती है भारतीय जनता पार्टी। और इन 23 सीटों में अंतिम सीट और रोहतक लोकसभा की सीट, रोहतक सिटी, रोहतक की विधानसभा सीट पर पूरा असमंजस है, लेकिन फिर भी यहां पर जो प्रमुख नाम है वो अब भी मनीष ग्रोवर का ही है। मनीष ग्रोवर जो पूर्व मंत्री हैं, 2014 में चुनाव जीते थे, 2019 में हार गए और इस चुनाव में भी भारतीय जनता पार्टी मनीष ग्रोवर को टिकट दे सकती है। आप हमारे बताए गए नामों से कितने सहमत हैं, कमेंट्स बॉक्स में जरूर बताएं। जुड़े रहे हमारे साथ, देखते रहें Desh Rojana.
हमारे साथ जुड़े रहने के लिए सब्सक्राइब करें Desh Rojana के यूट्यूब चैनल को और नई वीडियो की नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन जरूर दबाएं।
अगर आप ये वीडियो Facebook या इंस्टाग्राम पर देख रहे हैं तो पेज को लाइक और फॉलो ज़रूर करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें।